दोस्तों हमारे चैनल ज्ञान भंडार में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम जानेंगे आयुर्वेदिक गुणों से भरपूर ब्रह्मी के पौधे के बारे में। लेकिन दोस्तों इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बगल में जो बेल आइकन है उस पर प्लीज क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे आगे आने वाले सभी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। ब्रह्मी का एक पौधा होता है जो सदियों से भारत में दवाई के रूप में बीमारियों के इलाज के रूप में इस्तेमाल की जा रही है। यह पौधा नम स्थानों में पाया जाता है तथा मुख्यतः भारत ही इसकी उपज भूमि है। यह पूरी तरह से औषधियुक्त पौधा है। ब्रह्मी कब्ज को दूर करती है। इसके पत्ते के जूस को पेट्रोल के साथ मिलाकर लगाने से गठिया दूर होता है। ब्रह्मी में रक्त शुद्धि करने के गुण भी पाए जाते हैं। यह हृदय के लिए भी पौष्टिक होता है। ब्रह्मी को यह नाम उसके बुद्धिवर्धक होने के गुण के कारण दिया गया है। इसे जलनिम भी कहते हैं क्योंकि यह प्रधानतः जलासन भूमि में पाई जाती है। आयुर्वेद में इसका बहुत बड़ा नाम है। ब्रह्मी के उपयोग एक, यह बहुउपयोगी नर्व टॉनिक है जो मस्तिष्क को शक्ति प्रदान करता है। ये कमजोर स्मरण शक्ति वालों तथा दिमागी काम करने वालों के लिए विशेष लाभकारी है। दो, ब्रह्मी का पाउडर अल्प मात्रा में दो ग्राम दूध में मिलाकर छानकर लेने से अनिद्रा के रोग में फायदा होता है। तीन, ब्रह्मी का शरबत उन्माद रोग में लाभकारी होता है तथा गर्मियों में दिमाग को ठंडक प्रदान करता है। चार, शहद के साथ इसके पत्तों का जूस प्रयोग करने से उच्च रक्तचाप में लाभ मिलता है। पाँच, बच्चों में दस्त लगने पर तीन अथवा चार पत्तियां जीरा तथा चीनी के साथ मिलाकर देने से तथा इसके पेस्ट को नाभि के चारों ओर लगाने से आराम मिलता है। छह, त्वचा संबंधी विकारों जैसे एक्जिमा तथा फोड़े फुंसियों पर इसकी पत्तियों के चूर्ण को लगाने से फायदा होता है। सात, हाथी पांव की शिकायत में सूजे हुए अंग पर इस पौधे के तने तथा पत्तियों का जूस लगाने से सूजन कम करने में मदद मिलती है। आठ, चटनी बनाते समय ब्राह्मी के कुछ पत्ते चटनी में डालकर इसका लाभ उठाया जा सकता है। नौ, ब्रह्मी को वास्तु की दृष्टि से भी महत्वपूर्ण माना जाता है। जिस घर में ब्रह्मी का पेड़ लगा होता है उस परिवार के बच्चों की स्मरण शक्ति अच्छी होती है और घर में अचानक दुर्घटना होने की आशंका भी नहीं रहती है। सावधानियां। ब्राह्मी अधिक मात्रा में प्रयोग से कभी-कभी त्वचा में खुजली तथा लालिमा हो सकती है, अतः इसका कम मात्रा में ही प्रयोग करना उचित है। इसका प्रयोग करने से पहले डॉक्टर की सलाह जरूर ले लें। दोस्तों अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि हम आपके लिए ऐसे ही अच्छे वीडियो ला।